फर्स्ट चैप्टर आपको पढ़ा दिया गया है, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन से देख दिया गया है, आप उसमें देख के पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट जो है आज हम लोग जो है विज्ञान का दूसरा चैप्टर पढ़ेंगे, पाठ दो, ठीक है, जिसका नाम है आपका रेशों से वस्त्र तक। यानी हम इस चैप्टर के अंतर्गत क्या पढ़ेंगे, रेशे और जो है किस तरह से रेशे बनते हैं और कैसे जो है उनसे वस्त्र यानी कपड़े बनाए जाते हैं उसके बारे में देखेंगे, ठीक है। तो आपका जो है पाठ दो, रेशों से वस्त्र तक, ठीक है। अब देखो इस चैप्टर में रेशों का मतलब है रेशों से वस्त्र, रेशा का मतलब है कि धागा, ठीक है, एक धागे से लेके जो है वस्त्र कपड़े कैसे बनाए जाते हैं वो सारा मेथड इसमें दिया गया है, सारी क्रिया किस तरह से जो है घर में मम्मी जो है, अब ठंडियों का सेशन आ रहा है तो भाई क्या होता है, मम्मी है या दीदी हैं आपकी जो भी हैं, ठीक है, वो लोग स्वेटर बुनती हैं तो एक धागा ले लेती हैं और जो है यूँ सिलाई लेके चलाते रहते हैं पूरे दिन, देर रात चलता रहता है कि हमारे लड़के को जो है ठंडी उंडी ना लगे, फिर बना देती हैं स्वेटर को बाकायदा डिजाइन विजाइन बना के, ठीक है। तो वो क्या होता है, जो ऊन है वो एक प्रकार से रेशा ही है, और वो ऊन कहाँ से हमें मिलता है, तो जो ऊन है, ऊन हमें जो है जंतुओं से पाया जाता है, जंतुओं के बालों से, ठीक है। कुछ ऐसे जंतु हैं जिनको आप कभी पसंद नहीं करते होंगे, यानी जिसके आप पास जाने से भी आपको घृणा होती होगी, उन्हीं जंतुओं के बालों से जो है उस रेशों को बनाया जाता है, ठीक है। कुछ रेशे ऐसे होते हैं जो हमें पौधों के द्वारा प्राप्त होते हैं, कुछ रेशे ऐसे होते हैं जो हमें जंतुओं के द्वारा प्राप्त होते हैं। इस लेसन के अंतर्गत बच्चों हम जो है उसी रेशों के बारे में पढ़ेंगे जिसे हम धागा नॉर्मली कहते हैं, ठीक है। धागा हो गया या नॉर्मली हम जो रस्सी बोरे वोरे में यूज करते हैं, ये सब हमारे क्या है एक प्रकार के रेशे ही हैं, ठीक है। तो चलिए देखो यहाँ रेशों की बात हो रही है तो पहले हम देखते हैं रेशो यानी ये हमारा बहुवचन है, कई सारे रेशे मिला दिए गए हैं, ठीक है। तो हम एक रेशा, ठीक, मेन पहले देखते हैं कि एक्चुअल में रेशा होता क्या है, ठीक है। अगर हम बात करें रेशा, ठीक, तो रेशा क्या होता है, ये हमें कहाँ से मिलता है, तो देखिए जो रेशा होता है ये पौधों के ही विभिन्न भागों से हमें मिलता है, ठीक है। यानी जो रेशा होता है ये पौधों के विभिन्न भागों से, ठीक है, पौधों के विभिन्न यानी जितने प्रकार प्लांट है कुछ की जो है उन्हीं उन्हीं के भागों से ही मिलता है, विभिन्न भागों से हमें रेशा मिलता है, ठीक है। और रेशा जो है एक तंतु रूपी संरचना या धागेनुमा संरचना होती है, उसी को हम रेशा कहते हैं, ठीक है। तो ये जो रेशे होते हैं, रेशे हमें पौधों से प्राप्त होते हैं और जंतुओं से प्राप्त होते हैं, ठीक है। रेशा यानी कि रेशा हमने देखा पौधे और पौधों के विभिन्न भागों से रेशा प्राप्त होता है, ठीक।
अब ये जो रेशे होते कितने प्रकार के हैं या किन किन चीज़ों से बनते हैं, तो आपने क्लास सिक्स में पढ़ा होगा आपका जो है कि जो पौधे से प्राप्त होते हैं उनके बारे में डिटेल आपने पढ़ी होगी, ठीक है। क्लास सेवन्थ में आपको जो है जंतुओं के बारे में जो रेशे हैं उनके बारे में डिटेल्स आपको पढ़ना है, ठीक है। तो फिर भी हम देख लेते हैं पौधों की जो विभिन्न भागों से रेशे प्राप्त होते हैं उसमें कौन कौन से। उससे पहले हम ये देखेंगे जो रेशा है वो हमारा कितने प्रकार का होता है। तो रेशे जो हैं मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं या जहाँ से प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो एक रेशा तो ये हो गया कि भाई रेशा क्या है कि पौधों के विभिन्न भागों से प्राप्त होने वाला धागेनुमा जो संरचना होती है वो हमारा रेशा कहलाता है। और जो रेशा प्राप्त होता है हमें किन किन से प्राप्त होता है, पौधों से, पौधों से प्राप्त होता है, ठीक है। और दूसरा जो हमें जंतुओं से, ठीक है। ठीक, तो जो पौधों से जो प्राप्त होता है इन रेशों को हम क्या बोलते हैं, पादप रेशे, ठीक है। ऐसे रेशे या ऐसा धागा जो हमें पौधों से प्राप्त होता है उसको हम क्या बोलते हैं, पादप रेशे, ठीक है। पादप यानी कि जो है पेड़ पौधों से जो प्राप्त होते हैं वो पादप रेशे हो गए। उसके बाद जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं उसको हम बोलते हैं जांतव, ठीक है, जांतव रेशे, यानी जो जंतुओं से प्राप्त हो रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे, जांतव रेशे, ठीक। अब देखो पौधों पौधों से द्वारा प्राप्त प्राप्त जो रेशे थे वो हमारे हो गए पादप रेशे। अब पौधों में भी दो कैटेगरी में इनको डिवाइड किया गया है जो मुख्य रूप से मिलते हैं पौधों के द्वारा, वे हैं आपके पहला जो है एक कपास, कपास, और दूसरा जो है आपका पटसन, पटसन या फिर सनई, ठीक है, सनई, सनई का जो है फूल, इसका जो फूल होता है उसका साग बड़ा फेमस होता है जहाँ पे ये पाया जाता है, ठीक है। इसका जो फूल होता है उसका साग बहुत लोग चाव से खाते हैं, ठीक है, महंगा भी मिलता है क्योंकि जंगली टाइप का पौधा है तो कम ही आपको जो है मिलेगा मार्केट में, ठीक। अब देखिए कपास जो है, कपास हम जो है अपने डेली ठंडियों के समय में इस टाइम देखो रुई वुई की जो है रजाई गद्दे खूब आपको बन बनाने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। रजाइयाँ आप बनवाते हो तो इस टाइम जो है फाइबर की भी बनती हैं एक, ठीक। और जो है रुई वाली ज़्यादातर लोग क्या कहते हैं, बूढ़े लोग कहते हैं भैया जो है देसी जो रुई है रुई वाली रजाई बनवाना, ठीक है, ठीक। तो जो कपास है, कपास से जो है जो रेशे मिलते हैं वो ज़्यादातर रुई यानी कपास से हमें रुई प्राप्त होती है और इसी रुई से हम जो है धागा बनाते हैं या इस रुई को जो है आप रजाई गद्दों में भी इस्तेमाल करते हैं और इसी रुई से फिर धागा बनाया जाता है, फिर हमें उससे कपड़े बना लेते हैं, उसको पहनते हैं, ठीक। और जो पटसन है पटसन को हम जो है नॉर्मली इससे जो रेशे प्राप्त होते हैं उसको हम बोलते हैं जूट, ठीक है, जूट। अब ये जूट का प्रयोग कहाँ होता है? जूट का प्रयोग आपका जो है बोरा बनाने में, ठीक है, बोरा हो गया, दरी हो गया और रस्सी, ठीक है, जो रसरी बनती है आपकी जूट वाली, ठीक है, थोड़ी सी ये रफ टाइप की होती है, बोरा, दरी और रस्सी, ये जो है हमारा क्या होता है, जूट से प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है, यानी इनसे जो रेशे बनते हैं उसके द्वारा इनका बनाया जाता है। रुई के द्वारा आपका क्या है, नॉर्मल आपका जो है कपड़े बन गए, कॉटन वाले जो आप पहनते हो, ठीक है, कपड़े हो गए, फिर जो है रज़ाई, ठीक, रज़ाई गद्दों में इन सब का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो ये थे हमारे जो है पादप रेशे। पादप रेशे कितने हैं हमारे? पादप रेशे ऐसे रेशे जो पौधों से प्राप्त होते हैं वो पादप रेशे कहलाते हैं, ठीक है। और इन पादप रेशों में मुख्य रूप से जो पौधे होते हैं वो दो प्रकार के हैं जिससे हमें पादप रेशे प्राप्त होते हैं, जिसमें आपका पहला है कपास, ठीक है, कपास से ही हमें रुई मिलती है और रुई के द्वारा जो हम विभिन्न प्रकार के कपड़े, हमारे इंडिया में जो है रुई का कॉटन कहते हैं ना, प्योर कॉटन पहनो, ठीक है, शरीर के लिए आपके लिए लाभदायक होता है, ठीक, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक टिकता नहीं है, ठीक है, ज़्यादातर ज़्यादा समय तक टिकाऊ वाले जो संश्लेषित रेशे वाले कपड़े बनते हैं वो ज़्यादा समय तक चलते हैं, रुई वाला जो है बड़े जल्दी ख़राब हो जाता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो है आपका पटसन या सनई, इससे जो रेशा प्राप्त होता है उसको हम जूट कहते हैं और इसके द्वारा जो बनता है वो बोरा, दरी या और भी जो चीज़ें बनाई जाती है रस्सी से रिलेटेड, ठीक है, वो बनाया जाता है। पटसन का एक उसी तरह का हम लोगों के आप यूपी में देखेंगे तो जो है इसके इसके इनके तने को जो है गट्ठर बना के जो है तालाब वालाब के पानी में डाल दिया जाता है, एक आध हफ्ते तक सड़ाते हैं इसको खूब बढ़िया से। ऊपर का जो तने का छिलका वाला पार्ट होता है वो जब सड़ जाता है तो हल्के हल्के उसको जब निकाला जाता है तो छोटे छोटे रेशों के रूप में वो अलग हो जाता है। फिर उसको जो है पुराई उराई करके जो है दादा वादा लोग जो है पहले बनाते थे इन सबको, ठीक है। तो वो रस्सी यूज करती थी तो भैया खटिया बनाने में यूज हो जाता था, चारपाई बनाने में ये सब का इस्तेमाल करते थे ये रस्सी। अभी भी गांव में जो है इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है। कपास जो है ये पहले जो है गांधी जी जब थे हमारे राष्ट्रपिता, ठीक है, तो वो चरखा चला के जो है इसी के द्वारा सूत काटते थे, ठीक है, रुई का। अब तो जो है मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पादप रेशे। अब आती है बात जांतव रेशे, ठीक है। तो ऐसे रेशे जो जंतुओं के द्वारा प्राप्त होते हैं, जंतुओं के बाल से, शरीर के बालों से जो है जो रेशे प्राप्त होते हैं उसको हम जांतव रेशे कहते हैं, ठीक है। जैसे आप अपने ही अपनी बॉडी पे देखेंगे, ठीक है, तो ज़्यादातर आपके जो शरीर पे जो बाल होते हैं वो हमारे दाढ़ी वाले बाल से थोड़े मुलायम होते हैं, ठीक है, या जो हमारे सर पे बाल होते हैं थोड़े मुलायम होते हैं, लेकिन दाढ़ी वाले जो बाल होते हैं बड़े रूखे रूखे टाइप के होते हैं, ठीक है। उसी तरह जंतुओं के भी जो बाल होते हैं शरीर उनके जो दाढ़ी होती है, जैसे बकरी हो गई, भेड़ हो गया, ठीक है, तो इन सब में जो है जो पहाड़ी एरिया में है उनकी दाढ़ी वाड़ी खूब बड़ी बड़ी होती है, लेकिन वो थोड़ी बहुत हार्ड टाइप की, बड़ी रूखी रूखी होती है, ठीक है। तो उनके दाढ़ियों के बाल से, ठीक है, और शरीर के मुलायम, उनके शरीर पे जो बाल होते हैं वो मुलायम बाल होते हैं, तो उन सब के बाल से जो है क्या बनाया जाता है, जांतव रेशा, ठीक है, जंतु रेशे बनाए जाते हैं और इन्हीं का हम इस्तेमाल जो है करते हैं, ठीक है। तो बच्चों जो है हमने ये देखा है कि रेशा क्या होता है। तो रेशा ये जो है पौधों के विभिन्न भागों से प्राप्त होने वाला धागेनुमा संरचना जो होती है उसको हम रेशा कहते हैं। रेशा मुख्य रूप से दो जगहों से पाया जाता है या दो लोगों से प्राप्त होता है, ठीक है, पौधों के द्वारा और जंतुओं के द्वारा। पौधों से प्राप्त रेशे को पादप रेशे कहते हैं और जंतुओं से प्राप्त रेशे को जांतव रेशे कहते हैं, ठीक। उसके बाद पादप रेशों में मुख्य रूप से दो पौधे जो हैं इस्तेमाल किया जाता है जिससे रेशे बनाए जाते हैं, जिसमें आपका कपास और दूसरा आपका पटसन या सनई। कपास के द्वारा रुई बनाई जाती है जिसका हम डेली लाइफ में इस्तेमाल करते रहते हैं। दूसरा आपका पटसन, पटसन जो है इससे जूट बनाए, जूट प्राप्त होता है और जूट का जो इस्तेमाल होता है वो बोरा, दरी और रस्सियों बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका जो जंतु रेशे हैं। अब देखिए जंतुओं में भी जो रेशे होते हैं ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के जंतुओं से हमें ये रेशे प्राप्त होते हैं, जांतव रेशे, जिसमें है आपका पहला याक, दूसरा है आपका ऊंट, तीसरा है आपका बकरी, ठीक है। ये तीन जंतु जो होते हैं इनसे जो है हमें रेशे, ठीक है, इनके शरीर के बाल से, दाढ़ी से जो है ये हमें रेशे मिलते हैं, ठीक है। अब देखिए जो याक है, ठीक, ये भी पहाड़ी एरिया में पाया जाता है, ज़्यादातर ये हमारा चीन का जो तिब्बती एरिया होता है वहाँ पे ये पाया जाता है, तिब्बत वाले एरिया में, और लद्दाख, लद्दाख के एरिया में जो है याक पाया जाता है। इनके शरीर पे जो है काफ़ी घने बाल, बड़े-बड़े बाल होते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो है हमेशा बर्फ़ पड़ी रहती है, ठीक है, तो उनसे ठंडियों से बचने के लिए इनके शरीर पे जो है बाल पाए जाते हैं और उन्हीं बाल को जो है गर्मियों के सीज़न में जो है काटा जाता है और उसी से जो है फिर रेशे बनाए जाते हैं, ठीक है। दूसरा आता है आपका ऊँट, ठीक है, तो ऊँट, ऊँट के भी बालों से जो है रेशे प्राप्त होते हैं और इनके जो बाल होते हैं ये ज़्यादातर जो है जो ठंडियों में कंबल बनाए जाते हैं तो थोड़े से बड़े रफ टाइप के होते हैं, ठीक है, जो चुभते हैं शरीर में, ठीक है, तो उनके बालों से जो है यानी ऊँट के शरीर के बालों से जो है हमें कंबल, ठीक है, और कुछ चादर या दरी ये सब बनाने में भी इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके बाद आती है आपकी बकरी, ठीक है। तो बकरी जो है ज़्यादातर जो हमारी कश्मीर, कश्मीर की जो पहाड़ी बकरी हैं, ठीक है, और कश्मीरी बकरियों से जो है ये ऊन पाए जाते हैं, प्राप्त किए जाते हैं और उन्हीं का इस्तेमाल हम स्वेटर, ठीक है, स्वेटर में और जो है गर्म कपड़ों में बनाने में किया जाता है। और जो कश्मीर की बकरी है आपकी, यहाँ से जो कस, उनके क्या नाम है, कश्मीरी बकरी जो है, कश्मीरी एक यहाँ की दो जो कश्मीर की पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती हैं, पहाड़ी क्षेत्रों से जो बकरियाँ मिलती हैं और जो है इनकी कश्मीरी क्षेत्र, जो कश्मीरी बकरी उनके यहाँ आसपास वाली जो हैं, इनके द्वारा जो है जो ऊन प्राप्त होता है, इससे जो है साल बनाई जाती है, जिसको हम बोलते हैं पश्मीना साल, ठीक है, पश्मीना साल ये बड़ी फेमस है, ठीक है, जो कि कश्मीर के कश्मीर के एरियाज एरियाज वाले जो बकरियां हैं उनसे ऊन जो बनता है उससे पश्मीना साल बनाई जाती है। और उनकी जो पहाड़ी क्षेत्रों में एक बकरी है उसका नाम है अंगोरा बकरी, ठीक है, अंगोरा वैरायटी की जो है अंगोरा, अंगोरा जो है ये भी कश्मीर में ही पाई जाती है, ठीक है। तो अंगोरा और वहाँ की जो कश्मीरी कश्मीरी एरियाज की जो बकरी हैं, यानी पहाड़ी क्षेत्रों में अंगोरा प्रजाति की पाई जाती है और लोकल जो है उनके क्षेत्र में जो होती है उसको कश्मीरी बकरी कहा जाता है। तो इन इनसे यानी पहाड़ी क्षेत्रों के अंगोरा बकरी से जो ऊन प्राप्त होता है और जो कश्मीरी बकरी है उससे जो ऊन प्राप्त होता है उसके द्वारा बनाई जाती है पश्मीना साल, ठीक है। पश्मीना साल जो है जो कि बहुत ही फेमस है और काफ़ी महंगी मिलती है, ठीक है। ये तो हो गया इन जंतुओं के द्वारा जो रेशे प्राप्त होते हैं उनके बारे में। अब इसमें अगर हम देखें रेशों के साथ साथ देखें तो हाँ, ये याक हो गया, ऊँट हो गया और बकरी, ठीक है। और जो ऊँट पाए जाते हैं आपके जो भेड़ है, भेड़ के बालों से भी जो है इनका ऊन का निर्माण किया जाता है, ठीक है। इसमें जो है कुछ एरियाज की हमारी जो जंतु हैं उनके द्वारा जो रेशे प्राप्त होते हैं वो बहुत ही अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। जिस प्रकार से भेड़ जो है, अगर हम भेड़ों की चाइना में देखें तो सबसे ज़्यादा भेड़ की संख्या चाइना में है, ठीक है। नंबर वन पे अगर हम देखें तो पहले नंबर पे चाइना यानी चीन जो है, नंबर एक पे जो है चीन, जहाँ सबसे अधिक भेड़ पाई जाती है, सबसे अधिक भेड़ सबसे अधिक भेड़ चीन में पाई जाती हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे है आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, और थर्ड नंबर पे है हमारा देश भारत, ठीक है। ये जो है इनकी भेड़ों की संख्या के आधार पे है, इनके द्वारा जो है ऊन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक। लास्ट आपका एक है जंतुओं से जो सबसे अच्छी क्वालिटी का, अगर गुणवत्ता के बेस पे देखें, यानी सबसे बेस्ट क्वालिटी का जो ऊन प्राप्त होता है वो South America, South America, South America की जो एल्पेका, ठीक है, साउथ अमेरिका की लामा और अल्पेका, ठीक है, हम्म, साउथ, हाँ ठीक है, साउथ अमेरिका की, साउथ अमेरिका में जो है इनके यहाँ की जो प्रजाति है उसका नाम है लामा और अल, अल्पेका नाम के जंतु हैं, उनके द्वारा जो है ऊन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। लामा, लामा और एल्पेका, इनके द्वारा जो है, जो साउथ अमेरिका है वहाँ पे इसके द्वारा जो है ऊन पाए जाते हैं। और हमारे देश में जो है याक, ऊँट, बकरी, ठीक है, इनके द्वारा ऊन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। और चीन उनमें जो है भेड़ के द्वारा, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में भी भेड़ के द्वारा, ठीक। एक जो है आपका न्यूजीलैंड देश है, ठीक है, वहाँ पे जो सबसे अच्छी क्वालिटी का, अभी हम जो बता रहे थे कि सबसे अच्छी क्वालिटी का जो ऊन प्राप्त होता है वो न्यूजीलैंड के मेरिनो जाति है एक भेड़ों की, उनके द्वारा ये ऊन प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो जो न्यूजीलैंड है, न्यूजी न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड की मेरीना, मेरीना जाति की जो भेड़ें होती हैं, भेड़ों से सबसे अच्छी क्वालिटी का, ठीक है, अच्छी गुणवत्ता का का ऊन प्राप्त होता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे अच्छी क्वालिटी का जो ऊन होता है वो कहाँ पाया जाता है, ठीक है, तो न्यूजीलैंड की जो मेरीना भेड़ें होती हैं उनसे जो ऊन प्राप्त किया जाता है वो सबसे अच्छी क्वालिटी का होता है, ठीक है। और संख्या की दृष्टि पे सबसे ज़्यादा जो भेड़ें होती पाई जाती हैं वो चाइना में पाई जाती हैं, दूसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया और तीसरे नंबर पे अपना देश भारत है, ठीक है।
तो बच्चों अगर जंतुओं से आपको, यानी अगर रेशों की बात करें, ठीक है, तो जंतुओं से जो रेशे थे वो तीन प्रकार के जो मुख्य जंतु हैं उनसे हमारे भारत में याक, ऊँट और बकरी, ठीक है। जो बकरी वाला है, बकरी की जो पहाड़ी क्षेत्रों में है अंगोरा बकरी, ठीक है, और कश्मीरी बकरी, इनसे जो ऊन प्राप्त होता है उससे पश्मीना साल बनाई जाती है, ठीक है। और याक, याक जो है ये हमारे तिब्बती एरिया, ठीक है, लद्दाख, उन सब एरिया में जो है ऊन पाए जाते हैं, ठीक है, इनसे जो है ऊन बनाए जाते हैं, ठीक। उसके बाद जो है साउथ अमेरिका में अगर देखें तो साउथ अमेरिका में लामा और एल्पेका बकरी जो है इनके द्वारा जो है ऊन प्राप्त किया जाता है। और न्यूजीलैंड में जो है भेड़ सबसे अच्छी क्वालिटी का जो है ऊन प्राप्त करती है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपके पादप और जंतु रेशों के बारे में। आगे जो है कुछ हम भारतीय नस्लों, भारतीय जो भेड़ों की नस्लें हैं और बकरियों की नस्लें हैं उसके बारे में देखते हैं। तो चलिए नेक्स्ट आपके पास एक सामने एक तालिका दी जा रही है, एक टेबल है। इस टेबल में आपको जो है सभी जंतुओं के नाम और वो कहाँ पे पाई जाती है और उनसे जो ऊन प्राप्त होते हैं कहाँ किस किस कार्य में यूज किए जाते हैं उसके बारे में देखते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे उसको, ठीक है। पहली जो भेड़ की नस्ल है वो है बाखरवाल। अभी हम लोगों ने जंतुओं में पढ़ा कि भाई हमें याक, ऊँट, सॉरी याक, ऊँट और बकरी के द्वारा प्राप्त किया जाता है। कुछ देशों में जो है भेड़ों के द्वारा, ठीक है। और हमारे भारत में जो भारतीय नस्लों की जो भेड़ें हैं उनके द्वारा जो ऊन प्राप्त किए जाते हैं उनका इस्तेमाल कहाँ होता है वही चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। पहली जो आपकी स्पीसीज है, जात है, जो नस्ल है बाखरवाल, ये जम्मू और कश्मीर में पाई जाती है और इसका इस्तेमाल जो है ऊनी सालों के लिए किया जाता है। जो साल बनाई जाती है ठंडियों में ओढ़ने के लिए, उनके निर्माण में जो है बाखरवाल जाति के जो भेड़ हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है, उनके जो ऊन प्राप्त होते हैं उससे किया जाता है। दूसरा आपका रामपुर, रामपुर बुसायर, ठीक है, ये भी एक भेड़ की नस्ल का नाम है जो उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। इसका इस्तेमाल जो है भूरे ऊन वाले कंबल बनाने के लिए किया जाता है। तीसरा आपका नाली, ठीक है, नाली कचरे वाली नाली नहीं, वो जाति का नाम है, ठीक है। नाली जो है राजस्थान, पंजाब और हरियाणा में पाई जाती है। इनका इस्तेमाल गलीचे बनाने के लिए किया जाता है। उसके बाद लोही, लोही का इस्तेमाल जो ये जो है राजस्थान और पंजाब में पा, पाई जाती हैं। इनका इस्तेमाल जो है ऊनी कपड़ों में किया जाता है। नेक्स्ट आपका मारवाड़ी जो गुजरात में पाई जाती है, ठीक है, और पाटनवाड़ ये भी आपकी गुजरात में पाई जाती है। इनका इस्तेमाल जो मोटे, ठीक है, थोड़े रफ टाइप के जो कंबल होते हैं उनके ऊन बनाने में, ठीक है, और होजरी, ठीक है, ये वहाँ का ही कुछ चादर टाइप का है, ठीक है, उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सब जो भेड़ें हमारी भारतीय भेड़ें हैं, इनकी नस्लों के द्वारा जो है ये ऊन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। आपके आ, आपको ये नाम याद रखना है जो भारतीय नस्लों की भेड़ें हैं, जिसमें बाखरवाल, रामपुर भुसावर, नाली, लोही, ठीक है, मारवाड़ी और पाटनवाड़, ठीक है। तो ये हमारी भारत की कुछ नस्लें हैं जिनके द्वारा ऊन प्राप्त किए जाते हैं, ठीक है। तो इस इस वीडियो में हम लोग जो है सिर्फ इन्हीं जंतुओं के बारे में, जंतुओं से जो प्राप्त रेशे थे उनके बारे में हमने पढ़ा। बाकी का जो अगला अगला वीडियो होगा उसमें हम कैसे रेशों से जो है वस्त्र बनाए जाते हैं, उनमें क्या-क्या विधियाँ होती है और भेड़ पालन में हम क्या करते हैं, ठीक है, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज के लिए बच्चों बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और लाइक ज़रूर करें, ठीक है। Thank you. बाकी नेक्स्ट वीडियो जो है आपको जल्दी ही मिलेगा। आप।